Hello everyone, मैं हूं चिश्तिया और आप देख रहे हैं Chish Beauty, जहां हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और DIYs की। गाइस, आज मैं मेहंदी लगा रही हूँ पूरे हेयर पर, तो मैंने सोचा आपके साथ मैं शेयर करती हूँ कि अगर आपके लंबे बाल हैं मेरी तरह लॉन्ग हेयर, तो आप खुद से ही घर पर किस तरह से मेहंदी लगा सकते हैं, क्योंकि लंबे बालों में मेहंदी लगाना it's very hectic है ना, आप लोग नहीं लगा पाते, मतलब काफ़ी लोग तो छोटे बालों में भी खुद से नहीं लगा पाते, लेकिन मैं ऑलवेज़ अपने हेयर पर खुद से ही मेहंदी लगाती हूँ और मेरे एक भी बाल ऐसा नहीं होता जिस पे मेहंदी नहीं लगी हो। बहुत ही अच्छे से मैं मेहंदी लगाती हूँ पूरे बालों पर। तो मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहती हूँ कि बहुत ही ईजी तरीके से और कम टाइम में आप किस तरह से अपने खुद के बालों पर मेहंदी लगा सकते हैं, आपको किसी की भी हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं अब इसका एप्लीकेशन। एंड इससे पहले मैं आपको बताऊंगी कि आपको मेहंदी भिगानी कैसे है, क्योंकि मेहंदी भिगाने का भी एक तरीका होता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पानी के अंदर उसे भिगा देंगे, क्योंकि हमें अच्छा कलर चाहिए है ना, तो उसके लिए हमें किस तरह से भिगाना है वो देखिए। यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। ऑलवेज़ आपको हमेशा मेहंदी लोहे की कढ़ाई में भिगानी चाहिए, क्योंकि लोहे की कढ़ाई से लोहे का जो आयरन है वो मेहंदी में मिल जाता है और हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा रहता है, हमारे बाल ब्लैक भी होते हैं। अब यहाँ पर मैंने जो मेहंदी ली है वो एक से दो कटोरी ली है, क्योंकि मेरे हेयर लॉन्ग है उसके अकॉर्डिंग। अभी जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट मैं इसके अंदर ले रही हूँ वो ले रही हूँ शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई पाउडर मैंने इसलिए लिया है गाइस because इसके अंदर विटामिन सी होता है भरपूर मात्रा में, एंड ये एक नेचुरल कंडीशनर का काम करता है और आपके बालों को बहुत सॉफ्ट बनाता है, आपकी स्कैल्प है उसे हेल्दी करता है, बालों को डिटेंगल करता है एंड अगर डैंड्रफ की शिकायत है उसे दूर करता है, बाल स्मूथ, सिल्की और स्ट्रॉन्ग बनते हैं। एंड अगर आपके बहुत ज़्यादा रफ हेयर है ना तो आपको शिकाकाई ज़रूर इंक्लूड करनी चाहिए। सेकेंड इंग्रेडिएंट मैंने लिया है आंवला पाउडर। आंवला पाउडर से तो आप लोग सब वाकिफ़ ही हैं, आंवला पाउडर हम आंवला पाउडर हमारे हेयर के लिए क्या करता है। आंवला पाउडर है उसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, विटामिन सी होता है एंड ये नेचुरल कंडीशनर का काम करता है एंड हेयर ग्रोथ को बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है, हेयर फॉल को कम करता है, डैंड्रफ को कम करता है और बालों को सिल्की, स्मूथ और स्ट्रॉन्ग बनाता है। इसके मैंने दो चम्मच लिए हैं, शिकाकाई के भी दो चम्मच लिए हैं। अभी आ जाते हैं थर्ड इंग्रेडिएंट। थर्ड है यहाँ पर भृंगराज। भृंगराज का नाम आपने सुना ही होगा, बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है ये भी। इसके अंदर ये एक एंटीबैक्टीरियल होता है, एनाल्जेसिक होता है एंड एंटीऑक्सीडेंट होता है। एंड आपके बालों में अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ हो गए हैं ना तो बहुत शाइन करते हैं, ग्रे बालों की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर होती है और बालों में अगर आपके बहुत ज़्यादा बाल्डनेस की प्रॉब्लम है, गंजेपन की शिकायत है तो वो भी दूर होगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी दो चम्मच मैंने भृंगराज के ले लिए हैं। अभी आप देखेंगे तो हिबिस्कस पाउडर मैंने लिया है, ये भी मैंने दो चम्मच लिए हैं, क्योंकि ये बालों को हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छे से होती है, आपके न्यू बेबी हेयर्स स्टार्ट निकलना स्टार्ट हो जाते हैं, आपकी जो स्कैल्प है वो बहुत हेल्दी होती है एंड आपके रूट्स है वो स्ट्रॉन्ग होती है एंड ये कंडीशनर का काम करता है और आपकी ब्लड सर्कुलेशन है उसे काफ़ी इम्प्रूव करता है। स्प्लिट एंड्स की शिकायत है तो वो भी दूर होती है।
एंड ये जितने भी पाउडर बताएं ये ऑल स्किन टाइप हैं गाइस, सभी लोग आप लोग इसे यूज़ कर सकते हो। तो मैंने टोटली चार पाउडर लिए हैं और चारों के मैंने दो दो चम्मच इसमें डाल दिए हैं, ठीक है। तो इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने सभी के फ़ायदे आपको बता दिए हैं। अब आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डालते रहना है और इसे अच्छा सा एक पेस्ट बना लेता है, बना लेना है जो कि मेहंदी का होता है। ये जो मेहंदी शा-, अ, मैं जो भिगा रही हूँ ना गाइस, ये मैं रात में भ-, भिगा रही हूँ क्योंकि मुझे मॉर्निंग में लगानी है इसको। नाइट में हम मेहंदी लगाकर नहीं सो सकते और नहीं लगाना चाहिए, है ना, इसलिए आपको रात को आप भिगा दो और सुबह आप लगा दो। अभी मैं आपको बताऊंगी कि मेहंदी भिगाते समय आपको पता है इसमें बहुत सारे लम्स आ जाते हैं और उसी वक्त अगर आप लम्स को निकालने की कोशिश करोगे तो वो बिल्कुल नहीं निकलेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट होगा। इसलिए हमेशा याद रखिए पानी डाल के अच्छे से मेहंदी को भिगा दिए, चाहे उसमें मतलब बहुत सारे लम्स पड़े हैं तो छोड़ दो। अभी आप देख रहे हो ना, इसको मैंने इतना पानी डाल के भिगा दिया, इसमें कितने सारे लम्स दिख रहे हैं ना, बट मैंने उसे नहीं छेड़ा क्योंकि अभी वो नहीं निकलेंगे। इसके बाद में मैंने क्या किया है, इसके ऊपर एक प्लास्टिक का रैप लगा के और इसे ओवरनाइट रख दिया है। इसको इसलिए लगाया ताकि इसके ऊपर बीच में ऊपर से ये पपड़ी न जमे और ड्राई न हो मेहंदी। अभी मॉर्निंग में आप देखोगे तो ये पूरी ब्लैक ब्लैक ऊपर से हो गई है एंड इसका जो आयरन था ना कढ़ाई का, वो सारा इसमें आ गया है और मेहंदी में एक ब्लैक कलर भी आ गया है जो कि आपकी बालों के लिए बहुत अच्छा है। आपके ब्ला-, जो बाल है ना, हेयर हैं, वो भी ब्लैक होते हैं इससे। इसलिए मैंने बोला था कि आपको हमेशा लोहे की कढ़ाई में मेहंदी भिगानी चाहिए। तो चलिए इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही अच्छे से आप मिक्स कर लोगे इसको। एंड इसके बाद में अब मैं आपको बताऊंगी एप्लीकेशन। एप्लीकेशन में आपको अच्छे से देखना है कि एप्लीकेशन कैसे करना है, ठीक है। एक बार आप सीख गए ना तो आप कभी किसी की हेल्प न लेकर खुद से मेहंदी लगाओगे। और अभी आप देखो इसमें एक भी लम्स दिख रहा है, नहीं दिख रहा ना, ऑटोमेटिक वो चला गया। बस इसे मैंने हिलाया, मिक्स किया और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ऐसे एकदम क्लियर हो गई है मेहंदी। अभी आप देखेंगे तो अब मैंने क्या किया है, बालों को डिटेंगल किया है। सबसे पहले बालों को डिटेंगल करना ज़रूरी है, ऐसे नहीं उलझे बालों में आप लगा लें, ठीक है। डिटेंगल करिए, पूरा मिक्स कर ली है मेहंदी को। अब आपको सबसे पहले सेंटर से पार्ट लेना है, थोड़े से बालों को सेंटर से लेंगे तब हमें बीच में बन बनाना है हमारा, है ना, इसलिए सेंटर से लीजिए और फिर अपनी मेहंदी को लगाते रहिए उस बालों में जो हमने बाल पकड़ रखे हैं। इसमें आगे पीछे अंदर की साइड में सब जगह लगा दीजिए कि एक भी बाल न छूटे। आप देख रहे हो मिरर मेरे सामने है, मैं उसमें देखकर लगा रही हूँ। तो यहाँ पर आपको पूरे अपने यहाँ पर इस तरह से लगा लेना है और उसके बाद में आप इसे आगे कर लीजिए और पीछे की साइड में भी लगाइए, कोई बाल छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में आप बस जो लेंथ है ना, उस लेंथ पर पूरी मेहंदी लास्ट एंड तक लगा लीजिए, ठीक है। अभी आप देखोगे तो मैं कैसे लगा रही हूँ, मेरे आगे फ़ैन चल रहा है because बहुत गर्मी हो रही है और गर्मी की वजह से अगर हम मेहंदी लगाते हैं तो मेहंदी टपकने लग जाती है ना, तो मैंने फ़ैन भी ऑन कर रखा था।
तो अभी आप देखेंगे मैंने आगे करके इसको पूरी लेंथ पर लगा लिया। अब एक छोटा सा बन बना लीजिए, बस ये हमारा हो गया मतलब कि बेस तैयार, ठीक है। अब इसके हिसाब से हमें बाकी की पूरे बालों को लेना है। अब मैंने एक साइड से बालों को लिया है और इसको भी बिल्कुल इसी तरह से चारों तरफ से आपको इसको मेहंदी से लगा देना है और पूरी मेहंदी इसके चारों तरफ लगने के बाद में लेंथ पर लगानी है। एंड फिर इसको हमें रैप करते हुए इसको इसी मतलब बन के ऊपर ही रैप करना है, ठीक है, उसी के ऊपर हमें करते रहना है। ऐसे करके हमें सभी बालों का एक बन बना लेना है। तो आपने देखा यहाँ हो गया। अब आपको क्या करना है, लेवल बराबर रखना है ताकि हमारा बन टेढ़ा ना हो, मतलब इधर उधर न झुके, है ना, नहीं तो हमारा पूरा मेहंदी लगने के बाद हमारा सिर कितना हैवी लगता है ना, इसलिए अब मैंने इस साइड में लिया है, आप देख रहे हो है ना, इस साइड में मैंने लिया है इसको, यानी दोनों तरफ से लेवल बराबर रहे इसलिए। तो इधर से भी आपको थोड़े से बाल लेने हैं, चारों तरफ से इस तरह से करना है और लेंथ के ऊपर पूरी बालों, अ, मेहंदी को लगा लेना है। तो बस अब आप देखते रहिए, आप खुद समझ जाओगे। अब दोनों साइड से ले लिया, सेंटर से लिया, फिर दोनों साइड से लिया। अब मैं बैक साइड से लूँगी क्योंकि पीछे के बालों को भी तो हमें बराबर लेवल में मतलब बन एकदम बीच में आना चाहिए ना। तो अभी आप देखोगे तो मैंने ये बीच के पीछे के बालों को भी लिया है और इसको मैंने इस तरह से करके, और अब पीछे देखो मैं नहीं देख रही, ना तो मिरर में देख रही ना कहीं और, लेकिन हमें अंदाज़ा हो जाता है कि आप एवरीडे मतलब एवरीडे के आप हमेशा लगाते रहते हो तो आपको पता चल जाता है कि आपको कहाँ लगानी है मेहंदी। तो आपने देखा मैंने पीछे अच्छे से पूरी मेहंदी लगा ली और फिर इनको बालों को आगे करो और फिर इसकी लेंथ पर पूरे पर लगा लो अच्छे से, ठीक है, एक भी बाल नहीं छूटेगा। अब आप देखो, एंजॉय करो। अब मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, आप कंटिन्यू उसको वीडियो को पूरी देखिए, आपको पता चल जाएगा लंबे बालों में मेहंदी कैसी लगानी है। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आपकी लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मेरा इच्छा होती है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाने के लिए। इतनी मेहनत करते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करिए आप लोग, एंड सभी के साथ शेयर कर दो, क्योंकि सभी लेडीज़ को अभी आपको पता है घर में बैठे-बैठे उनके पास ना तो कोई हेयर कलर है ना उनके पास कोई और ऑप्शन है। आई थिंक मेहंदी तो सबके पास मिल ही जाती है। तो अगर आपके वाइट बाल आ गए हैं ना तो गाइज़ उसमें भी आपको मेहंदी बहुत हेल्प करती है। आपके बाल हैं वो धीरे-धीरे ग्रे होने लगते हैं, कलर अच्छा बालों पर चढ़ने लगता है। मेरे पास एक कमेंट आया था, कल ही मैंने कमेंट पढ़ा मेरी पुरानी वीडियो में, उन्होंने बोला आप कौन सा हेयर कलर करते हो। तो मैंने उनको यही कमेंट किया कि मैंने लाइफ में कभी हेयर कलर नहीं किया है अपने बालों पर, मैं ऑलवेज़ मेहंदी ही लगाती हूँ और मेहंदी से ही मेरा कलर, बालों का जो कलर है वो रेड कलर आता है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो हमेशा मैं मेहंदी ही इस तरह से अपने बालों पर लगाती हूँ। अभी आप देख रहे हैं मैंने आपसे बातें करते करते मेहंदी लगा ली है एंड अब मैंने पीछे से है ना तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, क्योंकि पीछे के थोड़े से कम बाल हैं तो मैंने सोचा चलो एक साथ में मैं इसको लगा लेती हूँ। तो थ्री पार्ट में डिवाइड करने के बाद में मैंने पूरे बालों को मेहंदी से अच्छे से कवर कर लिया है और फिर लेंथ पर लगाकर इसको भी बन के साथ में मैं ऐड कर लूँगी, ठीक है। तो बस अब आप वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए ना गाइज़, लाइक ज़रूर कर दिया करो। मुझे इसी मतलब मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, आपसे मुझे यही चाहिए कि आप वीडियो को लाइक करो और सभी को शेयर कर दो। और अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको इतना कुछ सीखने को मिलेगा ना। मतलब मेरा मकसद ये है कि मैं आपको सारी चीज़ें सिखाऊँ, जो जो मुझे आती है वो एवरी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूँ, आप लोगों को सिखाऊँ। तो इसलिए मैं वीडियो बनाती हूँ, इतनी मेहनत करती हूँ, अदरवाइज़ क्यों मेहनत करूँगी मैं। बस लाकर वीडियो छोटी सी बना दूँगी ना। मेरी वीडियोज़ आप देखोगे तो 10 मिनट, 12 मिनट, 15 मिनट लंबी भी चली जाती है, क्योंकि मेरा मकसद होता है कि यार मैं अगर चीज़ बता रही हूँ तो प्रॉपर ढंग से बताऊँ ना। मैं ऐसा क्यों कि मतलब 2 मिनट मुझे टाइम के ड्यूरेशन रख कर और मैं वीडियो को बना दूँ और बस ख़त्म कर दूँ। मुझे आप लोगों को सिखाना है, चाहे वीडियो लंबी हो जाए, बट मैं चाहती हूँ कि नहीं यार। और जिनको पसंद नहीं है वीडियो वो मत देखो, चले जाओ। आपको बिल्कुल अगर पसंद नहीं है मेरी वीडियो देखना तो चले जाइए, मत देखिए। लेकिन जो सीखने वाले हैं वो मुझे पता है, मुझे कमेंट करते हैं तो मुझे पता चल जाता है कि वो सारे लोग उस चीज़ को सीखना चाहते हैं, है ना। तो गाइज़ प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना एंड सभी के साथ शेयर ज़रूर करना, ताकि जितने भी लेडीज़ हैं अभी सब घर में ही बैठे हैं तो यार सब लोग मेहंदी लगा सकते हैं। और ये जो मैंने आपको मेहंदी बताई, ये आप जेंट्स के भी लगा सकते हो, बच्चों के भी लगा सकते हो, अपने भी लगा सकते हो, सभी लोग इसे लगा सकते हैं, सभी के लिए बहुत ही अच्छी है। तो आपने देख लिया, मैंने आपसे बातें भी कर ली और इतनी सारी पूरी मेहंदी मेरी कंप्लीट हो गई। अब आप देख रहे हो बन पूरा सेंटर में बना है, है ना, कहीं इधर उधर कुछ कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद में आप क्या करो, पूरी बन, अ, मेहंदी लगाने के बाद में लास्ट में आप अपने ईयर को आगे करके और जहाँ जहाँ आपको आगे पीछे थोड़ी सी लग रही है वहाँ पूरे में आप अच्छे से लगा लीजिए और एक्स्ट्रा जो स्किन पे लग गई उसे हटा दीजिए। एंड अभी मैं इसको कम से कम 4 घंटे रखने वाली हूँ, मिनिमम आपको 2 घंटे तो रखना ही है। एंड आप चाहें तो 4 से 5 घंटे भी रख सकते हैं ताकि मेहंदी का बहुत ही अच्छा कलर आपके बालों पर आ जाए।
एंड नेक्स्ट जो वीडियो मैं लेकर आऊँगी वो इसी की हेयर वॉश की लेकर आऊँगी कि मेहंदी लगे बालों को कैसे वॉश करना चाहिए, तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।